हम सब stump cam presents ESPNcricinfo T twenty time out Hindi में स्वागत है और आज हम बात करने वाले हैं एक तरीके से वर्चुअल क्वार्टर फ़ाइनल भी बोल सकते हैं, यह भी कह सकते हैं कि इस मुकाबले पर किसी और भी टीम की नजर रहेगी। जी हां, इंग्लैंड और श्रीलंका के बीच ये मुकाबला सिडनी में खेला जा रहा है, जहां पर नजर होगी ऑस्ट्रेलिया की भी। और यहां पर इस मैच पर नजर डालने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पूर्व भारतीय क्रिकेटर RobinUthappa. स्वागत रॉबी।
शुक्रिया।
रॉबी, बहुत बड़ा मुकाबला अगर ऑस्ट्रेलिया के दृष्टिकोण से देखा जाए तो वो चाह रहे होंगे कि या तो यहां पर बारिश हो जाए, जिसकी उम्मीद कम दिखाई दे रही है, या फिर श्रीलंका जीत जाए इंग्लैंड से, और इंग्लैंड के सामने सीधा सा रास्ता है, जीतो सेमीफाइनल का टिकट लो।
हाँ, ज़रूर इंग्लैंड के लिए एक क्वार्टर फ़ाइनल मुकाबला ही है जीतने के लिए, पर ऑस्ट्रेलिया ऐसी टीम नहीं है जो दूसरों पे <laughs> डिपेंड करते हैं आगे जाने के लिए एक टूर्नामेंट में। तो क्या वो सोच रहे होंगे कि श्रीलंका जीत जाए? हाँ ज़रूर, पर क्या वो खुश रहेंगे कि वे उसकी वजह से वे क्वालिफाई हुए हैं? नहीं, मुझे नहीं लगता।
और दूसरी तरफ हम श्रीलंका को भी नहीं नज़रअंदाज कर सकते हैं, भले ही वो बाहर हो चुकी है टीम सेमीफाइनल की दौड़ से, लेकिन जाते जाते एक मजबूत एंड पर ख़त्म करना चाहिए टूर्नामेंट। क्या पता इंग्लैंड को एक कड़ी चुनौती पेश करे।
हाँ बिल्कुल, और जीतना इम्पोर्टेंट भी है क्योंकि अगले वर्ल्ड कप के लिए तो वो क्वालिफिकेशन नहीं खेलेंगे, तो ये ज़रूर श्रीलंका के लिए एक इम्पोर्टेंट मैच है।
और अगर अब टीम के तरफ हम नज़र डालें, खासतौर से इंग्लैंड से हम शुरुआत करते हैं, एक के बैलेंस टीम नज़र आ रही है जहां पर बल्लेबाजों की फौज है। शुरुआत से ही आपके पास आक्रामक बल्लेबाज हैं, बटलर हों, हेल्स हों, लिविंगस्टन मिडिल ऑर्डर में, स्टोक्स हैं, फिर सैम करन भी तेज तर्रार बल्लेबाजी करते हैं, यानी भरी हुई टीम।
हाँ बिल्कुल, इनफैक्ट ऑन पेपर शायद सबसे अच्छा टीम होगा उनका एट द मोमेंट, और फेवरेट्स भी हैं जीतने के लिए। तो उनके पास पर्सनल सारे हैं जो इस मैच को एक इजी मैच कराना चाहिए, पर श्रीलंका भी अभी थोड़ा अच्छे लय में आ रहे हैं, तो और अप एंड कमिंग टीम है अभी वापस श्रीलंका। पिछले दो तीन सालों से जो स्ट्रगल कर रही थी एशिया कप के बाद, वो अभी अपवर्ड स्विंग में है, तो अच्छा मुकाबला होगा।
और मुकाबला सिडनी में है रॉबी, यानी जो पिच हमने अभी तक सिडनी की देखी है वो एक तो रन कम रहे हैं, प्लस स्पिनर्स को मदद मिलती हुई नजर आई है, आपके पास हसरंगा मौजूद है, तीक्षणा है, धनंजय डे सिल्वा है, तो क्या ये चैलेंज रहेगा इंग्लिश बैटर के सामने?
ज़रूर थोड़ा आ, मतलब श्रीलंका के स्पिनर्स एक चैलेंज प्रेजेंट करेगी इंग्लैंड को, पर इस इस ग्राउंड में रन बने हैं 180, 200, परसों के मैच में 180, 185 बनाए, तो पाकिस्तान ने 185 बनाया था, तो रन्स रन्स मिलेंगे पर स्पिनर्स के लिए भी ये विकेट मदद करेगी।
यानी एक तरीके से हम कह सकते हैं कि श्रीलंकाई स्पिनर वर्सेस इंग्लिश बैटर के बीच ये मुकाबला होगा। लेकिन रॉबी, अगर श्रीलंका की तरफ हम नजर डालें तो क्या यहां पर इनकी जो बल्लेबाजी है वो थोड़ा सा चिंता का सबब है, क्योंकि सामने इंग्लिश टीम के पास तेज गेंदबाज की भी फौज है, आदिल रशीद भी हैं, मोइन अली भी हैं,
श्रीलंका के बैट्समैन के लिए अच्छा चैलेंज होगा ये ये वाला मुकाबला, क्योंकि हाई क्वालिटी बॉलिंग के अगेंस्ट खेलने को वो एक मौका मिलेगा और उस मौके में वो उस मौके को गंवाना नहीं चाहेंगे श्रीलंकन बैट्समैन अगर, क्योंकि अगर इनके अगेंस्ट रन बनाए आपने तो बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस मिलेगी इससे।
और बड़े मैच में टॉस क्या इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा?
सिडनी में मुझे नहीं पता कि, मुझे नहीं लगता कि उतना फ़र्क पड़ेगा, पर टॉस हमेशा इम्पोर्टेंट होता है दोनों टीम के लिए। तो मुझे लगता है कि श्रीलंका भी सेकंड बॉलिंग डालना चाहेंगे क्योंकि उनका स्पिनर्स के लिए कुछ रहेगा, और मुझे लगता है कि इंग्लैंड भी शायद पहले बॉलिंग करना चाहेगा क्योंकि उनको पता रहेगा कि कौन सा स्कोर वो लोग चेस कर रहे हैं।
चलिए, तो टॉस की तो बात हो गई और पता है हमें आप भी यही सोच रहे होंगे कि रॉबी से ये सवाल जरूर किया जाए, और रॉबी ये प्रेडिक्शन आपका बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, और सिर्फ इसलिए भी क्योंकि ऑस्ट्रेलिया के फैंस भी सोच रहे होंगे कि आप किसकी तरफ सपोर्ट कर रहे हैं, लंका इंग्लैंड।
आ, मैं दिल चाहता था कि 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 लंका जीत जाए, पर मुझे लगता है कि कल के मैच में इंग्लैंड थोड़ा आउटप्ले करेंगे उनको।
पेपर पर पड़ रहा भारी इंग्लैंड का है, मैदान पर भी कुछ वैसी उम्मीद। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया रॉबी जुड़ने के लिए, तमाम बातचीत के लिए।
शुक्रिया।
तो एक जबरदस्त मुकाबले का इंतजार होगा जहां पर नजर एक बाहर की टीम यानी मेजबान टीम की भी होगी जो भले इस मैच को खेल नहीं रही हो। तो चलिए, Thums Up Stump Cam presents ESPN cricket for T twenty time out Hindi में आज के लिए इतना ही।